हेलो दोस्तों, welcome to online study point. दोस्तों आज ये वीडियो बहुत स्पेशल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज इस video में आपके लिए लेकर आया हूँ कंप्यूटर के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि कई प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन है। ओल्ड क्वेश्चन है ये, प्रतियोगी परीक्षाओं में एसएससी, BANK, RAILWAY एग्जाम में ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुके हैं। इसलिए आगामी जो BANK के एग्जाम, एसएससी, RAILWAY एग्जाम होने वाले हैं, उसकी दृष्टि से क्वेश्चन अत्यंत महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो आप इस वीडियो को बिल्कुल इग्नोर मत करिए, लास्ट तक देखिएगा। और जो लोग चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों। चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक कौन है? माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक कौन है? चार ऑप्शन है आपके सामने। तो इसका जो सही आंसर है, राइट आंसर है दोस्तों, वो है पॉल एलन और बिल गेट्स। ठीक है, दोनों जो है तो पॉल एलन और बिल गेट्स ने मिलकर माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक हैं, इन्होंने स्थापना की थी। ठीक है, तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक कौन है? पॉल एलन और बिल गेट्स, दोनों ने मिलकर माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक कौन है? तो इसका राइट आंसर है पॉल एलन। पहले वाले क्वेश्चन हम देख चुके हैं, माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक कौन है? पॉल एलन और बिल गेट्स ने मिलकर माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की स्थापना की थी। अगला प्रश्न दोस्तों, सूचना राजपथ किसे कहते हैं? सूचना राजपथ किसे कहते हैं? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों 55 का डी, इंटरनेट को जो है तो सूचना राजपथ कहते हैं। किसको? इंटरनेट को। अगला प्रश्न है, ईमेल यानी इलेक्ट्रॉनिक मेल का जन्मदाता किसे माना जाता है? दोस्तों जो ईमेल है, ईमेल का जन्मदाता है यानी फादर है, वो रे टॉमलिंसन को माना जाता है। किसको? रे टॉमलिंसन को। ठीक है, तो ईमेल के जन्मदाता कौन है? रे टॉमलिंसन, इसको आपको याद रखना है। अगला प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर कहाँ है? भारत का जो प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर था, कंप्यूटर वाला डाकघर कहाँ पर था? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों नई दिल्ली में। ठीक है, भारत की राजधानी नई दिल्ली में प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर यहीं पे पहला ओपन हुआ था। अगला है, वर्तमान RAILWAY के अंतर्गत सर्वप्रथम कंप्यूटरीकृत आरक्षण व्यवस्था कहाँ लगाई गई थी? तो भारतीय RAILWAY के अंतर्गत जो है तो भारत में RAILWAY के अंतर्गत सर्वप्रथम कंप्यूटरीकृत आरक्षण व्यवस्था कहाँ पे लगाई गई थी? इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है नई दिल्ली में ही। ठीक है, प्रथम कंप्यूटर की डाकघर के साथ साथ रिजर्वेशन की व्यवस्था जो है कंप्यूटर की रिजर्वेशन नई दिल्ली में ही थी। फिर अगला प्रश्न, डब्ल्यू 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 का पूर्ण रूप क्या है, यानी फुल फॉर्म क्या है डब्ल्यू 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 का? तो इसका राइट आंसर है वर्ल्ड वाइड वेब। ठीक है, क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब, इसका राइट आंसर है डब्ल्यू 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 का पूर्ण रूप वर्ल्ड वाइड वेब। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के संदर्भ में रैम का क्या तात्पर्य है? इसका आंसर है रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक है, रैम का फुल फॉर्म क्या है? Random access memory. अगला प्रश्न देखते हैं, सीपीयू का फुल फॉर्म क्या है? सीपीयू का विस्तृत रूप क्या पूछ रहा है? इसका सही उत्तर है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू का फुल फॉर्म है। अगला क्वेश्चन है, सीएडी का तात्पर्य क्या है? सीएडी का तात्पर्य क्या है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों कंप्यूटर एडेड डिजाइन। ठीक है, कंप्यूटर एडेड डिजाइन तो सीएडी का तात्पर्य है। अगला प्रश्न है, आईबीएम का पूर्ण रूप क्या है? आईबीएम, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, ठीक है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन जो है तो आईबीएम का फुल फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सी डी रोम का पूर्ण रूप क्या है? सी डी रोम का फुल पूर्ण रूप क्या है, फुल फॉर्म क्या है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सिक्सटी फोर का जो राइट राइट आंसर है बी, ठीक है, compact disc read only memory, compact disc read only memory जो है तो सी डी रोम का फुल फॉर्म है, ठीक है, सी डी यानी कम्पैक्ट डिस्क, रोम यानी रीड ओनली मेमोरी। अगला है, निम्नलिखित उत्पादों में से कौन सा उत्पाद पेंटियम ब्रांड के नाम से बेचा जाता है? कौन सा उत्पाद जो है तो पेंटियम ब्रांड के नाम से बेचा जाता है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर जो है तो पेंटियम ब्रांड के नाम से बेचा जाता है। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट, डब्ल्यू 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 के आविष्कारक तथा प्रवर्तक कौन है? इसके खोजकर्ता कौन है? डब्ल्यू डब्ल्यू यानी वर्ल्ड वाइड वेब के आविष्कारक तथा प्रवर्तक कौन है? सही उत्तर है option number D, Tim Berners Lee को जो है तो डब्ल्यू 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 का खोजकर्ता, आविष्कारक, प्रवर्तक माना जाता है, ठीक है। और ये प्रश्न दोस्तों यूपी पीसीएस में 2004 में पूछा गया था। अगला है याहू, गूगल एवं एमेसन है। याहू, गूगल और एमेसन क्या है ये तीनों? ये तीनों दोस्तों क्या है ये? याहू, गूगल और एमेसन इंटरनेट साइट्स, ठीक है, इंटरनेट साइट्स हैं ये। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 68 नंबर का, कंप्यूटर शब्दकोश में सीडी अक्षरों का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? कंप्यूटर शब्दकोश में सीडी अक्षरों का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो पहले वाले क्वेश्चन में मैं आपको बता चुका हूँ, कॉम्पैक्ट डिस्क, ठीक है, सीडी का प्रयोग किस लिए किया जाता है? कॉम्पैक्ट डिस्क। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर की भाषा नहीं है? इनमें से कौन सी कंप्यूटर की भाषा नहीं है आपको बताना है। तो ये जो फास्ट है ये कंप्यूटर की भाषा नहीं है, ठीक है, बाकी बेसिक, सी, फोर्ट्रान ये तो इनो भाषा है और फास्ट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सी, ठीक है, प्रकाश भंडारण। ये जो होता है सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है, बाकी साइबर स्पेस, अपलोड, मोडेम में शब्दावलियाँ हैं। अगला है, विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है? विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है? टी थ्री ए, ठीक है, तिहाने थ्री ए इस चाइना का सबसे तेज कंप्यूटर है, ठीक है। अगला है, अनुपम क्या है? अनुपम क्या है? जिसका राइट आंसर है एक सुपर कंप्यूटर, अनुपम एक सुपर कंप्यूटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया है? भारत में जो विकसित परम सुपर कंप्यूटर है उसका विकास किस संस्था, किस कंपनी ने किया था? जिसका राइट आंसर है दोस्तों सी डैक, जो कि पुणे में है, ठीक है, सी डैक पुणे में स्थित है। अगला, कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? बाइट, बिट, रिकॉर्ड या फाइल, आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर है बिट, ठीक है, कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई बिट है। अगला है, माइकल एंजेलो वायरस है, तो ये कैसा वायरस है? इसका राइट आंसर है एक कंप्यूटर वायरस, ठीक है।
नेक्स्ट है, सारे कंप्यूटरों में लागू होती है, सारे कंप्यूटरों में लागू होती है, इसका राइट आंसर है मशीन भाषा, ठीक है, मशीन भाषा सारे कंप्यूटरों में लागू होती है। नेक्स्ट है, एप्पल क्या है? एप्पल क्या है? एक फल है, चौथी पीढ़ी का computer net, computer network, computer भाषा। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों वो एक चौथी कंप्यूटर, चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसी युक्ति जो आंकड़ों को आवेगों में परिवर्तित करती है तथा उन्हें टर्मिनल से कंप्यूटर की ओर, कंप्यूटर से टर्मिनल की टेलीफोन लाइन पर संप्रेषित करती हुआ है। इसका राइट आंसर है मॉडेम, ठीक है, मॉडेम। कौन मस्तिष्क की कार्यप्रणाली की नकल करने वाला सबसे तेज गति वाला कंप्यूटर होगा? कौन मस्तिष्क की कार्य प्रणाली की नकल करने वाला सबसे तेज गति वाला कंप्यूटर होगा? इसका राइट आंसर है दोस्तों क्वांटम कंप्यूटर, ठीक है, क्वांटम कंप्यूटर। कौन सी भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर परियोजना है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सी भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर परियोजना है? जिसका सही उत्तर है अनुपम, ठीक है, अनुपम। अगला क्वेश्चन है, एक कंप्यूटर की स्मृति सामान्य तौर से किलोबाइट अथवा मेगाबाइट के रूप में व्यक्त की जाती है। एक बाइट बना होता है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों आठ द्विधारी अंकों का, ठीक है। एक कंप्यूटर की स्मृति सामान्य तौर से किलोबाइट अथवा मेगाबाइट के रूप में व्यक्त की जाती है। एक बाइट बना होता है आठ द्विधारी अंकों का। अगला प्रश्न, एक लोकप्रिय windowing environment Windows three Microsoft द्वारा निर्मित की गई, उत्तर है दो हज़ार, सन 2000 में, ठीक है। अगला प्रश्न है कंप्यूटर, कंप्यूटर क्या है? इसका राइट आंसर है आंकड़ों को विश्लेषण करने के लिए सक्षम है। तो ये थे कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोज लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।